बोरानाडा उद्योग क्षेत्र में हैंडीक्राफ्ट व्यवसाय को ब्लैकमेल करने के आरोप में पुलिस ने एक महिला और दो पुरुषों को गिरफ्तार किया है और वहीं आरोपियों ने व्यवसाय को नशीला पदार्थ पिलाकर बेहोश किया और फिर उसका अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर रहे थे। आरोपियों के मोबाइल में व्यवसाय का अर्धनग्न अवस्था का वीडियो भी मिला और इस मामले में दो अन्य आरोपियों की भी तलाश जारी है। बोरानाडा थाना अधिकारी किशन लाल ने बताया कि कुडी बख्ताशनी निवासी हैंडीक्राफ्ट व्यवसाय मुखराम 20 अगस्त को लिखित रिपोर्ट दी थी, जिसमें उसने बताया कि उसके ड्राइवर लीछा राम की मुंह बोली बहन कीर्ति ने उससे मदद मांगी थी और व्यवसाय कीर्ति और उसकी बेटियों को जानता था, लिहाजा रात को वो उनके घर खाना लेकर गया था और उसका आरोप है कि मौका पाकर आरोपियों ने नशीला पदार्थ पिलाकर उसे बेहोश कर दिया। जब उसे होश आया तो वह अर्धनग्न अवस्था में था और उसका वीडियो बनाया जा रहा था। और वहीं इकहत्तर वर्षीय मंजरी सक्सेना और पैंसठ वर्षीय योगेंद्र सक्सेना दोनों भाई बहन रहते भले ही अलग शहरों में हो, लेकिन रक्षाबंधन के दिन मिला मिलना तय होता है। बीते दो साल में कोरोना के कारण दोनों भाइयों बहनों को रक्षाबंधन पर दूर रहना पड़ा। इस बार स्थिति कुछ हद तक तो सामान्य है, लेकिन स्वास्थ्य ठीक ना होने के कारण मंजरी का भाई के पास दिल्ली जाना मुमकिन नहीं था। उधर भाई के घर में अगले महीने बेटे की शादी की तैयारी के कारण उनका राखी बंधवाने आना नहीं हो रहा था, लेकिन ये भाई बहनों का ये अटूट प्यार ही था कि योगेंद्र समय निकालकर राखी बंधवाने पहुंच गए। और इंजीनियर्स एंक्लेव निवासी इकहत्तर वर्षीय मंजरी की खुशी का तब ठिकाना नहीं रहा जब उनके पैंसठ वर्षीय भाई योगेंद्र सक्सेना राखी बंधवाने पहुंचे। दरअसल बीते दो वर्षों से रक्षाबंधन पर साथ ही होने का दोनों भाई बहनों को मलाल था और इस बार मिलना संभव नहीं हो रहा था। बावजूद इसके समय निकालकर योगेंद्र यादव करीब ग्यारह रविवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे बहन से राखी बंधवाने पहुंच गए थे। और वहीं इस रक्षाबंधन एक बहन ने अनूठी मिसाल पेश की है। बहन ने अपने से उम्र में छोटे भाई की जान बचाकर पूरे परिवार की मुश्किलें हल कर दी है। खेतड़ी उपखंड के डाडा फतेहपुर की महिला ने रक्षाबंधन से महज चार दिन पहले छोटे भाई को किडनी देकर बचा लिया। दोनों ने राखी भी दिल्ली के अपोलो अस्पताल में ही मनाई। खेतड़ी महिला कांग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष गुड्डी देवी ने अपने छोटे भाई खुडाना महेंद्रगढ़ निवासी सुंदर सिंह को किडनी दी है और गुड्डी देवी ने बताया कि सुंदर सिंह की तबीयत खराब हो गई थी, इसके चलते दिल्ली के अपोलो अस्पताल में जांच कराई गई और पता चला कि दोनों किडनी खराब है और वहीं जल्द ही नहीं बदली गई तो भाई की जान को खतरा हो सकता था। और गुड्डी देवी ने 19 अगस्त को अपने भाई को किडनी गिफ्ट दी।
और वहीं और वहीं बदायूं जिले में बाइक और पुलिस वाहन की आमने सामने की टक्कर में एक व्यक्ति की मौत हो गई और तीन अन्य घायल हो गए। घटना रविवार को हुई। दो भाई और उनकी पत्नी गुरुग्राम से रक्षाबंधन उत्सव के लिए बदायूं जिले के अपने पैतृक गांव जा रही थी, तभी उनकी बाइक पुलिस की गाड़ी से टकरा गई। पुलिस ने कहा कि चारों बाइक पर सवार थे और कुछ सामान भी ले जा रहे थे। एक भाई की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन अन्य को गंभीर चोट आई है और वह अस्पताल में। घटना रविवार को दहगावा गांव के पास हुई, जब उन्होंने रोडवेज बस को ओवरटेक करने की कोशिश की। सामने से आ रहे पुलिस वाहन से बाइक की टक्कर हो गई। इनमें से किसी ने भी हेलमेट नहीं पहना हुआ था और दोनों महिलाओं की हालत गंभीर थी और उन्हें बरेली के एक उच्च चिकित्सा सुविधा के लिए रेफर कर दिया गया।